आज के वीडियो में molecular biology पर आधारित मोस्ट इंपॉर्टेंट एकदम न्यू क्वेश्चन लेकर के आए हैं। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए पहले क्वेश्चन को लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने डीएनए की कुंडलित रचना को प्रस्तुत किया था? चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको बताना है किस वैज्ञानिक ने डीएनए की कुंडलित रचना को प्रस्तुत किया था। तो इसमें आंसर सही होगा बी वाला, वाटसन एवं क्रिक ने। आपको बता दें कि जो मारिस बिल्किंस थे, बिल्किंस ने बताया था कि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में डीएनए अणु हिस्टोन प्रोटीन के साथ मिलकर मणिकाबद्ध संरचना बनाता है। और जो कार्नबर्ग हैं, कार्नबर्ग ने न्यूक्लियोसोम परिकल्पना दी थी, न्यूक्लियोसोम परिकल्पना। और जो नीरेनबर्ग हैं, नीरेनबर्ग ने डीएनए, आरएनए और प्रोटीन के बीच संबंध का पता लगाया था। और कैसे, तो अपने सहयोगियों, जो सहयोगी वैज्ञानिक थे उनके साथ में मिलकर। और जो बीडल एवं टाटम हैं, बीडल एवं टाटम ने एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना प्रस्तुत की थी, एक जीन एक एंजाइम। फिर अगले क्वेश्चन पर आते हैं, डीएनए का कृत्रिम संश्लेषण सर्वप्रथम किसने किया था? डीएनए का कृत्रिम संश्लेषण कहा गया है, सर्वप्रथम किसने किया था? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें आंसर सही होगा खुराना ने डीएनए का कृत्रिम संश्लेषण दिया था। आपको बता दें कि डीएनए के बारे में संपूर्ण जानकारी टोटल लेक्चर मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग चैनल में जाकर के वीडियो देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आनुवांशिक सूचना पहुंचाई जाती है किसके द्वारा? एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो आनुवांशिक लक्षण होते हैं, सूचना होती है, वो किसके द्वारा पहुंचाई जाती है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और इसमें से ऑप्शन सही होगा पहला, डीएनए के द्वारा पहुंचाई जाती है। और आपको बता दें इसमें से जो मैसेंजर आरएनए है, मैसेंजर आरएनए को जैकब और मोनाड ने संदेशवाहक या दूत आरएनए नाम दिया था, यानी एमआरएनए नाम जैकब व मोनाड ने दिया था। और जो एमआरएनए है ये पॉलीपेप्टाइड चेन के संश्लेषण में अमीनो अम्लों के क्रम को निर्धारित करता है, अमीनो अम्लों के क्रम को। और जो इसमें से ट्रांसफर आरएनए है, ये ट्रांसफर आरएनए अणु साइटोप्लाज्म में उपस्थित अमीनो अम्लों के अणुओं को राइबोसोम तक ले जाता है और इसे अभिगमन आरएनए या टीआरएनए के नाम से भी जाना जाता है। और तीन नाइट्रोजनस क्षारकों के एक अनुक्रम या सीक्वेंस को त्रिक कोडान या ट्रिपलेट कोडान कहते हैं, ट्रिपलेट। और इस पद्धति को ट्रिपलेट कोड कहा जाता है। और एफ एच सी क्रिक ने त्रिक कोड पद्धति की खोज की थी या इसको खोजा था। फिर अगले क्वेश्चन पर आते हैं, डीएनए स्ट्रैंड द्वारा प्रतिसमानांतर होने का कारण है। प्रतिसमांतर होने का कारण क्या है? जो डीएनए स्ट्रैंड है उसके द्वारा प्रतिसमांतर होने का कारण, चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, सोचिए और बताइए। तो इसका आंसर सही होगा पहला, हाइड्रोजन बंध। आपको बता दें कि डीएनए की एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन हाइड्रोजन बंध के द्वारा या हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा दूसरी पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से जुड़ी होती है। और फास्फोडाइस्टर जो बंध है, फास्फोडाइस्टर बंध डीएनए में एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से फास्फोडाइस्टर बॉन्ड के द्वारा जुड़े होते हैं। जो एक न्यूक्लियोटाइड होता है वो दूसरे न्यूक्लियोटाइड से किससे जुड़ा रहता है? तो फास्फोडाइस्टर बॉन्ड के द्वारा जुड़ा होता है। और जो डाइसल्फाइड बंध है, ये डाइसल्फाइड बंध प्रोटीन की थ्री डी संरचना की स्थिरीकरण प्रदान करता है, उसको स्थिरीकरण प्रदान करता है और रेडॉक्स प्रक्रिया का प्रदर्शन भी करता है। या कह लीजिए कि यह बॉन्ड पेरीप्लाज्मिक प्रोटीन में पाए जाते हैं। और ग्लाइकोसिडिक बंध एडेनिन व राइबोज को जोड़ता है, मतलब यह सहसंयोजक बंधन का कार्य करता है। फिर अगला क्वेश्चन है, आरएनए प्राइमर की आवश्यकता होती है। आरएनए प्राइमर की आवश्यकता किसमें होती है? डीएनए द्विगुणन में, आरएनए संश्लेषण में, ट्रांसक्रिप्शन में या ट्रांसलेशन में? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। आरएनए प्राइमर किसमें जरूरत पड़ती है? तो आंसर सही होगा इसमें पहला, डीएनए द्विगुणन अथवा रेप्लिकेशन में आरएनए प्राइमर की आवश्यकता पड़ती है। आपको बता दें कि ट्रांसक्रिप्शन में आरएनए का निर्माण होता है। जो ट्रांसक्रिप्शन है इसमें आरएनए का निर्माण होता है, यानी एमआरएनए का संश्लेषण होता है। और ट्रांसक्रिप्शन को हिंदी में अनुलेखन कहते हैं। मेरे चैनल में अनुलेखन या ट्रांसक्रिप्शन और रेप्लिकेशन या द्विगुणन पर पूरे पूरे वीडियो चित्र सहित अपलोडेड हैं, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। और ट्रांसलेशन में प्रोटीन का निर्माण होता है या प्रोटीन का संश्लेषण होता है, और ट्रांसलेशन को हिंदी में अनुवादन या अनुरूपण कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना हेतु नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया, किसने प्राप्त किया था? एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना किसने प्रस्तुत की थी, ये पूछा गया है इनडायरेक्टली।
तो इसका आंसर सही होगा बी, बीडल एवं टाटम ने प्रस्तुत किया था। बीडल एवं टाटम ने। आपको बता दें कि हरगोविंद खुराना ने सन 1972 में कृत्रिम जीन का निर्माण किया था या सिंथेटिक जीन का निर्माण किया था। इस तरह से बायोटेक्नोलॉजी की बुनियाद रखने में अहम भूमिका निभाई थी हरगोविंद खुराना ने। और वाटसन व क्रिक ने डीएनए की द्विकुंडली मॉडल प्रस्तुत किया था, डीएनए का द्विकुंडली मॉडल। और मेंडल ने आनुवंशिकता के तीन नियमों का प्रतिपादन किया था, प्रभाविता का नियम, पृथक्करण का नियम और स्वतंत्र अपव्यवन का नियम। इन सब पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग देखना चाहें तो चित्र सहित सरल भाषा में है, जाकर के देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हरगोविंद खुराना, हॉली और नीरेनबर्ग को किस कार्य के लिए सन 1968 में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। इन वैज्ञानिकों को किस कार्य के लिए सन 1968 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इसका आंसर सही होगा पहला, आनुवंशिक कूट संबंधी कार्य हेतु या जेनेटिक कोड संबंधी कार्य हेतु। आपको बता दें कि वंशागति का आणविक आधार पर टोटल लेक्चर मेरे चैनल में अपलोडेड हैं, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आनुवांशिक कूट है, आनुवांशिक कूट क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। जेनेटिक कोड क्या है? तो ट्रिपलेट है। जेनेटिक कोड क्या है? ट्रिपलेट है। आपको बता दें कि डीएनए या आरएनए में चार तरीके के नाइट्रोजन बेसिस पाए जाते हैं और इन चार प्रकार के नाइट्रोजन बेसिस को तीन तीन समूहों में या तीन तीन समूहों के सीक्वेंस को क्या कहा जाता है? त्रिक कोडान कहा जाता है या ट्रिपलेट कहा जाता है या ट्रिपलेट कोडान कहते हैं या केवल कोडान कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुलेखन में बनता है। अनुलेखन को अंग्रेजी में ट्रांसक्रिप्शन कहा जाता है और ट्रांसक्रिप्शन की प्रक्रिया में क्या बनता है? तो एमआरएनए का निर्माण होता है। अनुलेखन पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो देख सकते हैं। और आपको बता दें, द्विगुणन या रेप्लिकेशन में डीएनए का निर्माण होता है या डीएनए बनता है और डीएनए से एमआरएनए और एमआरएनए से प्रोटीन का निर्माण होता है। फिर अगला क्वेश्चन है, एमआरएनए का कोडान जो प्रोटीन संश्लेषण में या प्रोटीन संश्लेषण आरंभ करता है क्या है? जो एमआरएनए का कोडान है वो आरंभिक कोडान को पूछा जा रहा है इसमें, तो आरंभिक कोडान कौन सा होगा? एयूजी आरंभिक कोडान होता है या समारंभन कोडान कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतु कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण होता है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, सही ऑप्शन का चुनाव करके जल्दी से आंसर देंगे आप लोग चैट बॉक्स में, कोई भी कमेंट बॉक्स में नहीं, चैट बॉक्स में आंसर दिया करें।
तो इसका आंसर सही होगा डी, साइटोसाल और माइटोकॉन्ड्रिया में उपस्थित राइबोसोमों पर प्रोटीन संश्लेषण निर्भर करता है या होता है। नेक्स्ट है, डीएनए के एक कुंडलन की लंबाई होती है लगभग, डीएनए का जो एक हेलिक्स होता है उसकी लंबाई लगभग तीन दशमलव चार एन एम या नैनोमीटर होती है, यानी आखिरी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीआरएनए की त्रिविम रचना कैसी संरचना है? त्रिविम रचना सी आकार की संरचना है, यानी डी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटीकोडान पाया जाता है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और एंटीकोडान किसमें पाया जाता है, सोचकर बताइए। तो इसका आंसर सही होगा बी, टीआरएनए में या ट्रांसफर आरएनए में एंटीकोडान पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बावल अभिधारणा के अनुसार किसको महत्वपूर्ण नहीं माना जाता है? बावेल्स हाइपोथेसिस के अनुसार किसको महत्वपूर्ण नहीं माना जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें दूसरा, एक कोडान के तीसरे सदस्य को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन किसका भाग है? गुणसूत्र का, डीएनए का, एमआरएनए का, केंद्रिका का। जीन किसका भाग होता है? तो जीन डीएनए पर पाया जाता है, इसलिए डीएनए का भाग होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड का भाग होता है, डीएनए का पूरा नाम होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा डीएनए आरएनए को उत्पन्न करता है, यानी ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा डीएनए से आरएनए बनता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे अनुलेखन या ट्रांसक्रिप्शन कहा जाता है। लास्ट वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए द्विगुणन की प्रक्रिया जिसमें रज्जुकों में एक पुराना व एक नया रज्जुक है कहलाती है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, क्या कहलाएगी? तो आंसर सही होगा इसमें पहला अर्ध संरक्षी कहलाती है, अर्ध संरक्षी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आणुजैविकी का केंद्रीय सिद्धांत प्रतिपादित किया, किसने प्रतिपादित किया था आणुजैविकी का केंद्रीय सिद्धांत? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला क्रिक ने प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समापन कोडान है यूएए, यूएजी, यूजीए, ये तीनों समापन कोडान होते हैं, यानी कि आंसर सही होगा इसमें से डी वाला, ये सभी। आशा है आप सभी लोगों को वीडियो समझ में आया होगा, पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।